हेलो दोस्तों, Nitin Photography में आपका एक बार फिर से स्वागत है और मेरा नाम है नितिन। दोस्तों, आज हम एक और video tutorial लेके आए हैं photoshop का, जिसमें आज हम कुछ टिप्स बताने वाले हैं फ्लाई हेयर्स को कट आउट करने की और उनको मैच करने की background के साथ में। तो ये काफ़ी इजी टिप्स है। तो यहाँ पर हम कुछ टेक्निक देखेंगे कैसे हम कट आउट करते हैं हेयर्स और background के साथ कैसा मैच करते हैं, उसमें जो वाइट कलर की एजेस आती है उसे कैसे हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं। यहाँ पर मैंने एक मॉडल ले रखी है जिसको यानी मैंने कट आउट किया है ऑलरेडी, जस्ट मैंने कुछ नहीं किया है। सिलेक्ट मेनू पे गया, यहाँ पर सब्जेक्ट मैंने सिलेक्ट किया और ऑटोमेटिकली photoshop ने ये कट आउट करके दे दिया है मुझे, और then मैंने यहाँ पर से मास्क लगा दिया है। चलते हैं हम नेक्स्ट। अब क्या करते हैं, एक न्यू लेयर ले लेते हैं। इसे इस मास्क वाले लेयर के नीचे में लेके आ जाते हैं और यहाँ से मैं फोरग्राउंड कलर ले लेता हूँ ब्लू, थोड़ा सा डार्क ले लेते हैं हम यहाँ से। ओके, background कलर वाइट कर लेता हूँ मैं, चलिए ठीक है। और ग्रेडियंट यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं, देन हम background बना लेते हैं। ओके, मैं थोड़ा सा कलर स्विच कर लेता हूँ एक्स बटन से। अब देखते हैं वाइट हमारा सेंटर में आएगा। ओके, जस्ट ग्रेट ग्रेट। तो यहाँ पर देखेंगे ये जो है hair cutting इस तरीके से हुई है, अभी रफ हुई है। तो हम यहाँ पर मास्क पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर मास्क पे क्लिक करने के बाद देखेंगे ये सिलेक्ट हो गया। वाइट बॉर्डर आपको यहाँ पर फ्रेम दिखेगी। देन हमें यहाँ प्रॉपर्टीज़ में जाना है और सिलेक्ट एंड मास्क पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा मैं इमेज को नीचे लेके आ जाता हूँ। ब्रश साइज में थोड़ा सा कम कर लेता हूँ और यहाँ से रिफाइन एज आपको सिलेक्ट कर लेना है। मेरी ऑलरेडी सिलेक्ट है। मैं अब यहाँ से हेयर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जहाँ पर भी आपके फ्लाई हेयर्स हैं वहाँ पर आप ब्रश को बड़ा कर सकते हैं। जैसे यहाँ से कुछ फैले हुए इस तरह के, जैसे यहाँ से फैले हुए इस तरह, तो मैं थोड़ा सा ब्रश को बड़ा कर लेता हूँ, इसलिए सारा जो है स्मूथली सिलेक्ट हो जाएगा। और अब मैं थोड़ा सा ब्रश का साइज़ फिर से कम कर लेता हूँ और यहाँ पर अंदर से भी हम हेयर्स को थोड़े सिलेक्ट कर लेते हैं, कट आउट कर लेते हैं। देन फिर से ब्रश का साइज़ आपको छोटा रखना है।
तो यहाँ पर दोस्तों मैंने हेयर्स जो है कट आउट कर दिए हैं। अब मैं क्या करता हूँ, इसे जस्ट कुछ नहीं करता हूँ, यहाँ पर मुझे कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, मैं ओके कर देता हूँ। बट यहाँ पर हेयर्स जो है कट आउट हो गए हैं, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे जो एजेस दिख रही है यहाँ पर हेयर्स में, ये वाइट कलर के दिख रहे हैं। तो ये कलर हमें जो है मैच होना चाहिए एक्चुअल हेयर के साथ। तो हम कुछ blending mode यहाँ पर यूज़ करेंगे, ये टेक्निक से हमें एकदम रियलिस्टिक रिजल्ट मिलेगा। तो आइए चलते हैं, हम यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर लेयर स्टाइल पैनल खुलेगा। यहाँ पर देखेंगे आप inner glow पे, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और ये ऑलरेडी सिलेक्ट है, इसलिए मैं इसे रिस्टोर टू डिफ़ॉल्ट कर लेता हूँ। ये वाइट एजेस अभी भी दिख रही है। तो हमें क्या करना है, जस्ट ये कलर पिकर पे सिलेक्ट करना है और हेयर्स के कलर यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं थोड़ा सा डार्क में चलता हूँ, हिट ओके, और blending mode यहाँ पर हमें करना है मल्टीप्लाई। ओके, ये मल्टीप्लाई कर दिया मैंने। यहाँ से ऑपोसिटी मैं कम ज़्यादा करता हूँ तो यहाँ चेंजेस देखेंगे आप पीछे हेयर्स में ये। तो इस तरीके से जो है कटआउट्स वाइट एजेस जो है टोटली गॉन। यहाँ पर एक मैजिक जैसा हो गया, पूरे बाल जो है यहाँ पर फ्लाई वाले सारे अब उठ के दिख रहे हैं मुझे, और कलर भी मैच हो गया है। यहाँ पर एक प्रॉब्लम भी आती है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये जो ऑल बॉडी में जहाँ पर भी एजेस है ये सारी ब्लैक हो चुकी है। ये देखिए, ये पूरी ब्लैक दिख रही है। तो इसे सॉल्व करते हैं हम। इसके लिए हमें क्या करना होगा, जस्ट यहाँ पर इफेक्ट दिख रहा है, इस पर हमें राइट क्लिक करना है और क्रिएट न्यू लेयर पे क्लिक करना है। तो यहाँ ऊपर एक लेयर मास्क वाली जो है लेयर बन जाएगी, इसमें ऑलरेडी क्लिपिंग मास्क लगा हुआ है। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, एक मास्क लगा देता हूँ। मास्क पे सिलेक्ट किया और मैं इसे इन्वर्ट कर देता हूँ, ये ब्लैक हो गया मास्क। देन यहाँ पर मेरे पास फिर से वाइट आ गई। अब मैं ब्रश सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, B for brush, foreground colour background colour मैं डिफ़ॉल्ट कर लेता हूँ। ठीक है, डिफ़ॉल्ट कर लिया मैंने। वाइट ब्रश आपको फोरग्राउंड रखना है और अब यहाँ से मैं पेंट करता हूँ। ब्रश की ऑपोसिटी मेरी 50 है, तो इस तरीके से हम पेंट कर लेते हैं। जस्ट ऑपोसिटी मैं बढ़ा लेता हूँ, 100 कर लेता हूँ, तो भी यानी ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, स्मूथली काम हो जाएगा।
क्योंकि ऑलरेडी हम मास्किंग पे काम कर रहे हैं। Okay, so friends here you can see very nice result we got here. यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिला है, एकदम रियलिस्टिक लग रहा है, काफ़ी यानी कटआउट जैसा लग ही नहीं रहा है। यहाँ पर background से हेयर्स जो है एकदम स्मूथली कटआउट हुए हैं। और यहाँ पर अगर मैं background भी चेंज करना चाहूँ, चलिए एक एग्जांपल देख लेते हैं। हम यहाँ एडजस्टमेंट लेयर पे चलते हैं, सॉलिड कलर पे चलते हैं और यहाँ से ये आ, शायद स्काई ब्लू कलर बोलते हैं इसे, मैं ये ले लेता हूँ और इसे नीचे लेके आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये कलर्स पे भी आपको हेयर्स काफ़ी अच्छे मैच दिख रहे हैं। और भी हम कलर्स यहाँ से चेंज करके देखते हैं तो सारे कलर में काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है हमें इस तरीके से। Very nice. वाइट में जाते हैं, थोड़ा सा ब्लैक में जाएंगे तो हमें थोड़े से आने प्रॉब्लम हो सकती है। इसके कुछ लिमिटेशंस भी है इस टिप्स के, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे आप एकदम डार्क में चले गया मैं तो एजेस यहाँ पर दिख रही है ज़्यादा, तो ये एक लिमिटेशंस है। कोई कोई डार्क कलर्स में ये काम नहीं करती है, बाकी मोस्टली जगह ये टिप्स काम करती है। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ फिलहाल, और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिल चुका है। तो आइए चलते हैं अब हम नेक्स्ट टिप देखते हैं वो हम कैसे करते हैं। बहुत ही इजी है वो तो, इससे भी ज़्यादा। तो यहाँ पर मैं एक डुप्लीकेट बना लेता हूँ इस लेयर की। तो यहाँ पर इमेज पे चलते हैं हम, यहाँ पर डुप्लीकेट पे चलते हैं एंड दिस कॉपी ओके। यहाँ साइड में हमारी एक न्यू डुप्लीकेट बन गई है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, जस्ट सिंपली ये ऑलरेडी जो है इसे हटा देता हूँ, मैं डिलीट कर देता हूँ। मास्क पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ बॉर्डर देखेंगे वाइट वाली जो है मास्क सेलेक्ट है मतलब। और यहाँ से हम चलते हैं फिर से सिलेक्ट एंड मास्क ऑप्शन पे, और देन यहाँ पर मेरी रिफाइन एज ब्रश टूल जो है सिलेक्ट है। यहाँ पर कुछ भी सेटिंग को चेंजेस नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैं आउटपुट सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पर डिकंटिमिनेट कलर्स यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन, इसे बस चेक कर देना है आपको। और इसे चेक करने के बाद जस्ट मैजिक होगा और ऑटोमेटिकली हेयर्स जो है मैच हो जाएंगे कलर्स। ये काफ़ी अच्छा है, but just I think it is not looking perfect और realistic as compare to before technique we have used already. तो ये भी अच्छी टेक्निक है, इसमें भी यानी हम देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हेयर्स जो है मैच हो चुके हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी ये टेक्निक भी काम करती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखा हमने दो टेक्निक यूज़ किए हेयर कट आउट करने की और उसको मैच करने की background के साथ, और एकदम रियलिस्टिक हमें यहाँ पर लग रहा है इमेज में। कट आउट hairs तो लग ही नहीं रहे हैं, बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है और ये काफ़ी आसान भी है। चलिए मैं एक मेथड और बताता हूँ आपको, शायद ये भी आपके काम में आ सके। आ, मैं फिर से एक डुप्लीकेट बना लेता हूँ इस इस सारी लेयर्स की। एक इमेज पे गया डुप्लीकेट, यहाँ से मैंने कर लिया है, ये आ गया डुप्लीकेट में मैं, और यहाँ से फिर से मैं इनको डिलीट कर देता हूँ ऊपर वाले को और इसे विजिबल कर देता हूँ। और इस टेक्निक में हम इसे सब्जेक्ट को मूव भी कर सकते हैं कहीं पर भी, जहाँ पर भी आप करना चाहें। ये नॉन डिस्ट्रक्टिव है बिल्कुल भी। अब हम क्या करेंगे, इसे सबसे पहले जो फ्लाई hairs है उसे हम लासो टूल से सिलेक्ट कर लेते हैं। एल प्रेस किया मैंने लासो टूल के लिए, अदरवाइज आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम हेयर्स जो है पूरे सिलेक्ट कर लेते हैं केयरफुली। ओके, रफ सिलेक्शन, ओके ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ से मैं इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये वाइट बॉर्डर देखेंगे आप इमेज लेयर के ऊपर, मतलब आपकी इमेज अभी सिलेक्ट है। और इधर किया तो ये मास्क, यहाँ पर किया तो इमेज। ओके, then मैं कंट्रोल जे करता हूँ डुप्लीकेट के लिए। ये यहाँ पर डुप्लीकेट बन गई है इस चीज़ की, हेयर्स की जो हमने कट आउट की है। अब हम इसे इस लेयर के नीचे लेके आ जाते हैं और फिर इसका blending mode हम चेंज कर देते हैं मल्टीप्लाई। ओके, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिल रहा है और एकदम कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान टेक्निक है। ये टिप्स बहुत अच्छी है और भी फास्ट हमारा काम हो सकता है। तो यहाँ पर हमने तीन टिप्स देख चुके हैं हेयर्स को मैच करने की और तीनों भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन इसके कुछ लिमिटेशंस है, कहीं कहीं पर आपको डिसअपॉइंट होना पड़ सकता है, बाकी मोस्टली जगह पे ये काम करती है। तो दोस्तों आज के इस video में हमने देखा फ्लाई hairs को कैसे कट आउट करना और उन्हें कैसे मैच करना, जो एजेस है उनकी कैसे मैच करना, और एक एक फ्लाई hairs जो यहाँ पर उड़ते हुए बाल दिख रहे हैं ये जो हमें दिखना चाहिए, एकदम रियलिस्टिक लगना चाहिए, इस तरीके से हमने काम किया है। तो ये ब्लेंडिंग method है, काफ़ी यूज़फुल है और एकदम रियलिस्टिक रिजल्ट हमें देती है। अगर आप भी इस टेक्निक को यूज़ करें तो आप भी यानी काफ़ी अच्छी रियलिस्टिक रिजल्ट पा सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। लाइक और थम्स अप तो बनता ही है दोस्तों। Thank you for watching Nitin photography. Bye bye.